प्रिय विद्यार्थियों, आज हम शुरू करेंगे क्षेत्र प्रभावी ट्रांजिस्टर। Field Effect Transistor क्या होता है, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे किया जाता है, उसकी वर्किंग कैसे होती है, ये सब हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो फैट क्या चीज़ है? ऐसी अर्धचालक युक्ति जिसमें धारा प्रवाह उसमें उत्पन्न विद्युत क्षेत्र द्वारा नियंत्रित होता है, फैट कहलाता है। फैट मतलब Field Effect Transistor, यानी फील्ड का इफेक्ट आता है जिसके द्वारा क्या कंट्रोल होती है, उसमें धारा कंट्रोल होती है। फैट कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, जंक्शन फैट और MOSFET. Junction field effect transistor और metal oxide semiconductor field effect transistor. अब यहाँ पर हमने इनके विभिन्न भाग दिखा रखे हैं कि फैट दो प्रकार के हैं, जंक्शन फैट और मॉसफेट। और जंक्शन फैट दो तरह का है, एन चैनल फैट और पी चैनल जंक्शन फैट। और मॉसफेट दो मोड में काम करता है, डिप्लीशन मोड में और एनहांसमेंट मोड में काम करता है। और डिप्लीशन मोड में भी आपके पास दो प्रकार के चैनल है, एन चैनल और पी चैनल। इसी तरह एनहांसमेंट मोड में भी दो प्रकार के चैनल हैं, एन चैनल और पी चैनल। अब हम ये देखते हैं कि फैट और बाइपोलर ट्रांजिस्टर में अंतर क्या है, क्योंकि पिछले लेक्चर में हम अध्ययन कर चुके हैं कि बाइपोलर ट्रांजिस्टर किस प्रकार से उनकी वर्किंग है, किस प्रकार से वो काम करते हैं। तो उनका अंतर हम दोनों में देखने जा रहे हैं। तो जो फैट है वो यूनिपोलर डिवाइस है और इसमें जो धारा प्रवाह है या फैट का जो प्रचालन है वो केवल बहुसंख्यक वाहकों पर निर्भर है, जबकि जो बाइपोलर ट्रांजिस्टर है उसमें प्रचालन में दोनों ही वाहक भाग लेते हैं, दोनों का ही असर उस पर आता है धारा पर, बहुसंख्यक वाहकों का भी और अल्पसंख्यक वाहकों का भी। क्योंकि हमने देखा है कि अल्पसंख्यक वाहकों के कारण जो धारा है आईसीओ वो ताप के कारण तेजी से बढ़ती है और जिसके कारण हमें ट्रांजिस्टर की स्टेबिलिटी को बनाए रखने के लिए उसकी प्रॉपर बाइसिंग ज़रूरी होती है। और इसके बीच अंतर क्या है कि आपके पास जो फैट है सामान्यतः उसकी जो निवेशी प्रतिबाधा है वो मेगा ओम में होती है, यानी बहुत अधिक होती है, जबकि बाइपोलर ट्रांजिस्टर में कॉमन बेस और कॉमन एमिटर की निवेशी प्रतिबाधा तो बहुत कम होती है। केवल कॉमन कलेक्टर में निवेशी प्रतिबाधा का मान अधिक होता है, लेकिन वो भी टेन की पावर फोर ओम से कम होता है, मेगा ओम में नहीं होता है। और जो नॉइस है, नॉइस हम क्या होती है कि ऐसी अवांछित संकेत जो पैदा हो जाते हैं किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में, जो कि निवेशी संकेत को फिर प्रभावित करते हैं, उसको करप्ट करते हैं, जिसकी वजह से हमारा आउटपुट भी प्रभावित होता है। और इसको हम क्या कहते हैं, नॉइस कहते हैं। और नॉइस आपने अनुभव की होगी, जो आपके पास रेडियो रिसीवर्स हैं उसमें हिस की से जो ध्वनि आती है और इसी तरह टेलीफोन वार्ता में जब आप बज़ की जो ध्वनि सुनते हैं और टेलीविज़न पर जो फ्लिकर्स आते हैं, वो सब इसी नॉइस के कारण है, यानी अवांछित संकेतों के कारण है। तो जो फैट है उसमें नॉइस का मान कम होता है, जबकि बाइपोलर ट्रांजिस्टर में नॉइस का मान अधिक होता है। और फैट एक वोल्टता नियंत्रित युक्ति है, जबकि जो बाइपोलर ट्रांजिस्टर है वो एक धारा नियंत्रित युक्ति है। फैट का वोल्टता लाभ कम हमें मिलता है, जबकि फैट की तुलना में बीजेटी का यानी बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर का वोल्टता लाभ अधिक होता है। हमने ये सब बातें जो बाइपोलर ट्रांजिस्टर के लिए कही वो सब आप पढ़ चुके हैं, और फैट के लिए ये सब बातें जो कि हम कर रहे हैं, कह रहे हैं, वो अभी हम इस चैप्टर में पूरा अध्ययन करेंगे। लेकिन एक डिसएडवांटेज फैट की ये है कि इसकी गेन बैंडविड्थ प्रोडक्ट का मान जो है वो बहुत कम होता है, तो स्थिरता इसकी कम है गेन बैंड फ्रिक्वेंसी के साथ। अब हम देखते हैं आगे कि फैट की संरचना कैसी है और वो किस तरह से काम करता है। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं जंक्शन फैट को। तो यहाँ जंक्शन फैट हमने देखा था दो प्रकार के हैं, एन चैनल और पी चैनल। तो यहाँ हम एन चैनल की संरचना की बात कर रहे हैं, उसी प्रकार आप एन चैनल के तुलना में ही आप पी चैनल की संरचना को बता सकते हैं। तो एन प्रकार के चैनल में हम क्या करते हैं, यहाँ आप देख रहे हैं कि एक छड़ ली गई है जो एन प्रकार की है और इसकी डोपिंग बहुत कम रखी जाती है। और ये जो छड़ है ये क्या कहलाती है, ये एन प्रकार की जो छड़ है जिसकी डोपिंग बहुत कम रखी गई है ये कहलाती है चैनल। अब इसके दोनों विपरीत पृष्ठों पर यहाँ हमने दाएँ और बाएँ दिखा रखा है, ये धातु की जो कांटेक्ट, ओमिक कांटेक्ट लगाए जाते हैं धातु की पट्टियों से जोड़कर, तो एक स्रोत कहलाता है और दूसरा ड्रेन कहलाता है। और इसके अलावा ऊपर और नीचे के दोनों पृष्ठों पर इस छड़ के अत्यधिक मादित विपरीत प्रकार के अर्धचालक की यहाँ पर डोपिंग की जाती है। यानी अगर एन चैनल फैट है तो पी टाइप की यहाँ डोपिंग की जाएगी और ये डोपिंग कैसी होगी, अत्यधिक होगी, इसलिए इसको हमने दिखाया है पी प्लस से। और अगर ये पी चैनल होता तो ये छड़ हमारी पी टाइप की होती और यहाँ पर जो हम डोपिंग करते वो करते एन टाइप की, और वो कैसे करते, डोपिंग कैसी होती, अत्यधिक होती। तो एन चैनल की बात कर रही हूँ इसलिए पी टाइप के मटेरियल की दोनों तरफ डोपिंग की गई है ऊपर नीचे, और इनको एक तार से जोड़ दिया गया है ताकि ये एक ही टर्मिनल बन जाए। अब यहाँ पर यहाँ यहाँ पर हम ये देखते हैं कि आपके पास ये जो दोनों को जब हम जोड़ते हैं तो एक तो बन गया सोर्स टर्मिनल, एक बन गया ड्रेन, और ऊपर नीचे जो हमने ओमिक कॉन्टैक्ट लगाए पी प्रकार की परत के दोनों ओर, तो ये कहलाते हैं आपके पास गेट, इसको हम कहते हैं द्वार। अब हम देखते हैं आगे कि आपके पास जो अवक्षय परत बन रही है, अब हम यहाँ देखते हैं कि आपके पास ये P और N जहाँ मिलेंगे वहाँ पी एन संधि बनेगी, आपको भी पता है। तो दो पी एन संधियाँ यहाँ बन गई हैं, एक एक गेट के इस तरफ यहाँ पर और दूसरी पी एन संधि बनेगी यहाँ पर। तो यहाँ पर चूंकि हमने दो तरफ पी टाइप की परत को जोड़ा है, पतली परत चढ़ाई है, इसलिए दो पी एन संधियाँ बनती हैं। और ये हम देख चुके हैं कि पी में हमने अत्यधिक डोपिंग की है और एन की डोपिंग कम है, तो ये जहाँ संधि बन रही है वो जो संधि बनेगी कैसी बनेगी, अब्रप्ट संधि बनेगी, अब्रप्ट जंक्शन बनेगा। और उस वजह से आपके पास यहाँ जो अवक्षय परत है जो बनती है पीएन संधि के निर्माण के फलस्वरूप, तो यहाँ पर जो उसकी मोटाई है अवक्षय परत की वो एन चैनल की तरफ ज़्यादा होगी, पी चैनल की तरफ कम होगी। क्यों? क्योंकि पी चैनल की डोपिंग कम है, सॉरी एन चैनल की डोपिंग कम है और पी की डोपिंग हमने बहुत अधिक की है। तो इस अब्रप्ट जंक्शन की वजह से जहाँ कम डोपिंग की है अवक्षय परत, वहाँ अत्यधिक मोटाई उसकी वहाँ चली जाएगी, अवक्षय परत की मोटाई पी में बहुत कम होगी। यहाँ हम बात किसकी कर रहे हैं, एन चैनल फैट की कर रहे हैं। तो यहाँ पर जंक्शन फैट के जो मुख्य भाग हैं वो कौन कौन से हैं? स्रोत। स्रोत क्या कहलाता है? वह टर्मिनल जिसके द्वारा बहुसंख्यक वाहक छड़ में प्रवेश करते हैं और इसकी धारा को हम किससे दिखाते हैं? I S से दिखाते हैं। दूसरा भाग है निर्गम, और निर्गम वह टर्मिनल है जिसके द्वारा छड़ से बहुसंख्यक वाहक बाह्य परिपथ में प्रवेश करते हैं। या फिर या हम ये कह सकते हैं कि जो स्रोत से बहुसंख्यक वाहक उत्सर्जित होते हैं वो ड्रेन के द्वारा ग्रहण किए जाते हैं और बाह्य परिपथ को दिए जाते हैं, और इससे जो धारा बहती है उसे हम किससे दिखाते हैं? आईडी से दर्शाते हैं। अब है गेट, हम देख ही चुके हैं कि छड़ की यहाँ पर जो हमने दिखाई है, छड़ की लंबाई के दोनों ओर लंबवत जो विपरीत अशुद्धि की परत चढ़ाई जाती है जिसमें डोपिंग बहुत अधिक रखी जाती है, वो जिससे कि किसका निर्माण होता है चैनल में दो पीएन संधियों का निर्माण होता है, वो कहलाता है द्वार। और इसके द्वारा जो प्रदर्शित धारा है वो कैसे दिखाई जाती है? इसके द्वारा बहने वाली धारा आईजी से दिखाई जाती है। अब चैनल हम देख चुके हैं कि हमने क्या किया था कि जब एन चैनल फैट बना है तो एक कम डोपित अर्धचालक की छड़ ली है एन टाइप की, और उसके दोनों तरफ क्या होते हैं, अत्यधिक मादित विपरीत प्रकृति की पतली परत होती है। तो हम ये कह सकते हैं जो पीएन संधि बन रही है, जो दो पीएन संधियां बन रही हैं, उनके मध्य से होकर किसका प्रवाह होता है, आवेश वाहकों का प्रवाह होता है स्रोत से ड्रेन की ओर। तो जिस क्षेत्र से होकर स्रोत से ड्रेन की ओर आवेश वाहकों का प्रवाह हो रहा है वो क्षेत्र क्या कहलाता है, ए चैनल कहलाता है। तो इसी आधार पर हम दो नाम देते हैं, एन चैनल फैट और पी चैनल फैट। यानी अगर वो छड़ एन प्रकार की है तो एन चैनल फैट होता है, अगर पी प्रकार की है तो पी चैनल फैट होता है। और गेट उसके विपरीत अगर एन प्रकार का चैनल है तो पी प्रकार के हो जाते हैं, और अगर पी प्रकार का चैनल है तो एन प्रकार के गेट बनते हैं। अब हम बात करते हैं संकेत चिन्ह परिपथ का हम कैसे दिखाते हैं एन चैनल जंक्शन फैट का। तो हमने यहाँ एक एक सर्किल के अंदर इसकी निरूपण किया है कि जंक्शन फैट को कैसे दिखाया जाएगा। यहाँ थोड़ा सा ध्यान दें कि जब हम ट्रांजिस्टर में दिखाते हैं उसको कलेक्टर और अमीटर को तो थोड़ा सा टिल्टेड लाइन दिखाते हैं। यहाँ पर ये इस प्लेट पे सीधी हमने ये लाइन दिखाई है, परपेंडिकुलर लाइनें दिखाई हैं, ये तिरछी लाइनें नहीं है, जबकि ट्रांजिस्टर में थोड़ी सी तिरछी दिखाई जाती हैं। और यहाँ पर जो हमने गेट को दिखाया है, गेट से हमने धारा की दिशा को दिखाया है बहते हुए, जबकि हम जब बाइपोलर ट्रांजिस्टर में दिखाते हैं तो अमीटर और बेस के मध्य हम धारा की दिशा को निरूपण करते हैं, संकेत चिन्ह दिखाते हैं। यहाँ पर ये एन चैनल फैट है तो डी और एस दोनों एन टाइप के हैं और जो गेट है वो पी टाइप का है। तो यहाँ भी एक तरह से आप समझ सकते हैं पी से एन की ओर ही मैंने डायरेक्शन दिखाने का प्रयास किया है। अब पी चैनल फैट है, जंक्शन फैट है, तो उसमें सिर्फ किसका अंतर आएगा, गेट सोर्स ड्रेन तो वैसे ही दिखाए जाएंगे, लेकिन अंतर किसका आएगा, प्रवाह की दिशा का। तो एन चैनल में बहुसंख्यक वाहक इलेक्ट्रॉन है, जबकि पी चैनल में बहुसंख्यक वाहक होल है। तो दिशा इसकी एन चैनल की प्रवाह की जो धारा की प्रवाह की दिशा है वो एन चैनल के विपरीत हो जाती है पी चैनल में। यानी यहाँ पर एन चैनल में अगर गेट से प्रवेश करती हुई दिखाई जा रही है फैट में, तो यहाँ पर फैट से फैट से गेट में आती हुई दिखाई जा रही है, यानी गेट से बाहर निकलती हुई दिखाई जा रही है। अब हम देखते हैं वोल्टता और धारा की परिपाटी क्या है। तो फैट भी एक द्विपोर्ट युक्ति हो गई, एक हो गया गेट सोर्स, दूसरा हो गया सोर्स ड्रेन, यानी फोर टर्मिनल डिवाइस हो गई है। अब इसमें हमेशा वही पहले की तरह ही बाहरी पथ में धारा सदैव टर्मिनलों में प्रवेश करती हुई दिखाई जाती है। I S, I D, I G को हम धनात्मक मानेंगे अगर ये फैट के अंदर प्रवेश कर रही हैं। तो एन चैनल फैट के लिए मुझे I D positive मिलती है और I S negative मिलती है। और वोल्टता मापन के लिए हम क्या करते हैं, जो उभयनिष्ठ भू टर्मिनल स्रोत है, जो उभयनिष्ठ है टर्मिनल है या भू संपर्कित टर्मिनल है, उसके लिए वोल्टता को ऋणात्मक मानते हैं। यानी भू टर्मिनल हमेशा लोअर पोटेंशियल पे होगा तो उसको हम क्या मानेंगे, नेगेटिव मानेंगे, जबकि उसकी कॉरस्पॉन्डिंग जो अलग टर्मिनल है जो उच्च पोटेंशियल पर होता है, हाई पोटेंशियल पर होता है, उसे हम क्या मानते हैं, पॉजिटिव मानते हैं। यही हमने ट्रांजिस्टर में भी नोटे परिपाटी हमने मानी थी। तो इस आधार पर जब हम देखते हैं तो एन चैनल के लिए वी डी एस, यहाँ एस क्या है, कॉमन है, कॉमन कॉमन सोर्स की हम बात कर रहे हैं, इनपुट और आउटपुट में कॉमन क्या है, सोर्स है। ये सारे जो लिखे गए हैं ये मान किसके लिखे गए हैं, कॉमन सोर्स के लिए। तो कॉमन सोर्स विन्यास के लिए एन चैनल फैट में वी डी एस का मान पॉजिटिव होता है, वी जी एस का मान नेगेटिव होता है। और पी चैनल फैट के लिए वी डी एस का मान नेगेटिव होता है और वी जी एस का मान पॉजिटिव होता है। तो फैट के तीन प्रकार के अभिविन्यास हम बना सकते हैं, कॉमन सोर्स, कॉमन गेट और कॉमन ड्रेन। इसमें जो सबसे अधिक कॉमन है, प्रचलित है, वो है कॉमन सोर्स, और हम इस चैप्टर में कॉमन सोर्स का ही अध्ययन करेंगे।
अब कार्यविधि क्या है फैट की, कि अगर मान लो फैट को मैंने कोई बायस नहीं दी है और कॉमन सोर्स की चूंकि मैं बात कर रही हूँ, तो इनपुट पर मेरे पास होता है गेट और सोर्स टर्मिनल और आउटपुट पर होता है ड्रेन और सोर्स टर्मिनल। तो अब यहाँ पर ना तो मैंने इनपुट को कोई बायसिंग वोल्टता दी है और ना ही आउटपुट को कोई बायसिंग वोल्टता दी है। तो वीजीएस, इसलिए वीजीएस पर भी कोई गेट और सोर्स के बीच भी कोई वोल्टता उत्पन्न नहीं होगी और इसी तरह ड्रेन और सोर्स के बीच भी कोई वोल्टता उत्पन्न नहीं होगी, इसलिए वीजीएस का मान भी ज़ीरो है और वीडीएस का मान भी ज़ीरो है। तो वीजीएस अगर ज़ीरो है तो चैनल इसका मतलब क्या है, पूरी तरह खुला है, क्योंकि हमने कोई भी जब वोल्टता बाहर नहीं लगाई है तो जितना अवक्षय परत बन रही थी वो उतनी ही है और हम ये मानते हैं कि चैनल इस स्थिति में पूरी तरह खुला हुआ है। और वीडीएस अगर ज़ीरो है तो निर्गम धारा, क्योंकि आवेश वाहकों को अट्रैक्ट करने के लिए कोई भी पोटेंशियल ड्रेन से नहीं मिलता है, इसलिए निर्गत धारा भी प्रवाहित नहीं होती है। तो बिना बायस के फैट में वीजीएस ज़ीरो और वीडीएस ज़ीरो होने पर कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है। अब हम देखते हैं वीजीएस का वीजीएस की बायस का क्या प्रभाव पड़ता है फैट पर। तो जब हम द्वार और स्रोत संधि को हमेशा हम क्या करते हैं, पश्च बायसित करते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। जैसे कि हम ट्रांजिस्टर में, बाइपोलर ट्रांजिस्टर में ध्यान रखते हैं कि एमीटर को हमेशा अग्र बायस मिले और कलेक्टर को हमेशा पश्च बायस मिले, तो इसी तरह हम यहाँ पर द्वार और स्रोत संधि को हमेशा क्या करते हैं, पश्च बायसित करते हैं, और ड्रेन और स्रोत संधि को हमेशा हम क्या करते हैं, यानी सोर्स को हम ड्रेन की साइड से कौन सी बायस देते हैं, अग्र बायस देते हैं। तो और ड्रेन और स्रोत संधि को क्या किया जाता है, पश्च बायसित किया जाता है। अब चैनल के दोनों ओर हम देख चुके हैं कि हमने अत्यधिक मादित गेट बनाए हैं, मादित करके गेट का निर्माण किया है, तो उसके कारण जो अवक्षय परत बन रही थी वो कहाँ बनती है, चैनल में ही बनती है, और जिससे आवेश वाहकों के लिए जो प्रभावी बहने का क्षेत्र है, फ्रीली बहने का जो क्षेत्र है वो कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि अवक्षय परत क्या करती है, धारा प्रवाह में बाधा उपस्थित करती है। तो जब वीडीएस को मैंने कोई बायस नहीं दी मान लो, तो पश्च बायस मैंने क्या किया, वीजीएस की बढ़ाई, और उसको बढ़ाने की वजह से जो अवक्षय परत की खुली चैनल की मोटाई है, जो चौड़ाई है खुला चैनल की जिसमें से होकर धारा बह सकती है, आवेश वाहक स्रोत से ड्रेन की ओर जा सकते हैं, वो मोटाई धीरे धीरे कम होती जाती है और कम होने से आवेश वाहकों की चालकता क्या करती जाती है, घटती है। अब और एक वोल्टेज पे आके संकुचन का मान क्या हो जाता है, बिल्कुल चैनल पूरी तरह संकुचित हो जाता है, बंद नहीं होता, हम कह रहे हैं संकुचन हो जाता है उसका। और इस वोल्टता को हम क्या कहते हैं, संकुचन वोल्टता कहते हैं। और संकुचन वोल्टता के बाद अगर आप वीडीएस बढ़ाते हैं तो धारा संतृप्त हो जाती है। अब वीडीएस अगर ज़ीरो नहीं है और अगर वीडीएस ज़ीरो नहीं है तब आपके पास हम क्या करते हैं, स्रोत वोल्टता के लिए जब हम निर्गम स्रोत VDS zero नहीं है तो निर्गम स्रोत वार्ता के लिए जब आईडी का मान निकालते हैं तो निर्गम धारा को VGS के द्वारा भी हम नियंत्रित कर सकते हैं। तो VDS के परिमित मान जब हम रखते हैं तो VDS के परिमित मान के लिए चैनल समांतर रूप से संकुचित नहीं होता, वरन क्या होता है, निर्गम टर्मिनल की ओर से अधिक संकुचित होता है। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया है कि गेट को तो रिवर्स बायस दी ही है, गेट और सोर्स की तरफ से तो, लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया है कि सो, सोर्स को हम ड्रेन की तरफ से कौन सी बायस देते हैं, अग्र बायस देते हैं, जिसकी वजह से ड्रेन पे कौन सी बायस लगती है, पश्च बायस लगती है। तो यहाँ पर दो पश्च बायस होने की वजह से ड्रेन की तरफ से चैनल अधिक सिकुड़ता है बजाय स्रोत की तरफ से। और यहाँ पर एक, एक, एक सीमा ऐसी, ऐसे, ऐसी आती है VDS बढ़ाने पर कि धारा लगभग कैसी हो जाती है, आपके पास संतृप्त हो जाती है। इस स्थिति में ऐसा नहीं है कि चैनल बंद हो जाता है, चैनल पर्याप्त मात्रा में खुला रहता है, लेकिन ये चैनल के संकुचन की स्थिति है। और इस स्थिति में धारा क्या हो जाती है, संतृप्त धारा बहती है। क्यों? क्योंकि आपके पास उससे अधिक मात्रा में उस चैनल केवल इतना ही खुला होता है कि उसमें से आवेश वाहक एक लिमिट टाइम में लिमिटेड ही निकल पाते हैं, यानी कि एक निश्चित दर से आवेश वाहकों का प्रवाह होता है, क्योंकि चैनल इतना ही खुला है कि आवेश वाहक बहुत सारे एक साथ नहीं निकल सकते हैं। तो एक नियत धारा आपको मिलती है और वो अधिकतम धारा होती है। और VDS को अगर हम और अधिक बढ़ा देते हैं, VDS का मान अगर हम क्या करें और अधिक बढ़ा दें, तो फैट में किसकी स्थिति आ जाती है, भंजन की स्थिति आ जाती है, यानी धारा बहुत तेजी से बढ़ती है और फैट क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। क्योंकि आपको पता है अच्छे से कि अर्धचालक में बहुत ज़्यादा वोल्टा बढ़ा देने पर सहसंयोजी बंध टूटने लग जाते हैं। और अगर VDS और VGS दोनों का मान अधिक हो, क्योंकि VDS तो हम ड्रेन को तो दे मिलती है रिवर्स बायस, लेकिन सोर्स को मिलती है फॉरवर्ड बायस, और VGS में दोनों को क्या मिलती है, रिवर्स बायस मिलती है। तो अगर VGS का मान अधिक है तो आपके पास कम VDS पर भी क्या हो जाएगा, भंजन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा यहाँ एक फिगर दिखाए हैं आपको कि यहाँ पर चैनल चौड़ाई पर VGS का क्या प्रभाव पड़ता है जब VDS is equal to zero है। तो यहाँ आप ध्यान देंगे तो हमने VGS को पहले रखा है ज़ीरो और VDS भी ज़ीरो, तो चैनल पूरी तरह खुला है। यहाँ इस चैनल की चौड़ाई कितनी दिखाई गई है, टू बी, और ये बड़ी है, खुला चैनल है इस समय पूरा। अब VDS is equal to तो ज़ीरो ही है सभी में, लेकिन अब VGS को हम क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। यहाँ माइनस का क्यों दिखाया गया है, क्योंकि हम रिवर्स वोल्टेज, रिवर्स बायसिंग देते हैं गेट वोल्ट को। तो जब ये रिवर्स बायस बढ़ रही है, यहाँ पर जैसे जैसे हम बढ़ रहे हैं आगे की ओर, रिवर्स बायस बढ़ रही है, तो अगर आप ध्यान दें तो ये जो खुले चैनल की चौड़ाई टू बी में दर्शा रही हूँ, ये क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। और एक वोल्ट पर आकर ये चैनल बिल्कुल ही क्या हो गया है, संकुचित हो गया है। तो ये है VGS अब यहाँ अगर आप ध्यान दें तो चैनल, ये जो अवक्षय परत की जो चौड़ाई है यहाँ पर, ये अवक्षय परत है इधर भी और इधर भी, तो ये जो अवक्षय परत है ये दोनों तरफ से कैसी है, समान है। ड्रेन की तरफ भी उतनी ही मोटाई है इसकी जितनी सोर्स की तरफ है, तो ये एक तरह से समरूप टू भी इधर भी है और खुला चैनल समरूप टू भी इधर भी है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि चैनल समान रूप से दोनों तरफ से खुला है, सोर्स से लेकर ड्रेन तक, तो अवक्षय परत की मोटाई भी दोनों तरफ क्या है, समान है। लेकिन जब मैं वीजीएस का प्रभाव तब देखती हूँ जबकि वीडीएस जीरो नहीं है, तो जब वीडीएस जीरो नहीं है तो वीएस का कोई, वीडीएस का कोई मान नियत वोल्टता उसको दी गई है, तो वीजीएस को जैसे जैसे मैं बढ़ा रही हूँ तो ये इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर वीजीएस तो हमारे पास रिवर्स बायस थी ही सही, तो इसके कारण अवक्षय परत बन रही थी। अब जब हम वीडीएस को भी दे देते हैं तो यहाँ पर भी इसको क्या मिलती है, रिवर्स बायस मिलती है। तो इस तरफ से ड्रेन की तरफ से चैनल अधिक संकुचित हो जाता है और सोर्स की तरफ से अधिक खुला होता है। तो डिप्लीशन लेयर की जो मोटाई है वो स्रोत की तरफ कम है, इसको अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ मोटाई कम है और ड्रेन की तरफ अवक्षय परत की मोटाई बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से चैनल यहाँ तो अधिक खुला है लेकिन ड्रेन की तरफ से ये आपको कम खुला नजर आ रहा है। और जैसे जैसे आप वीजीएस का मान बढ़ाते हैं वीडीएस की किसी नियत वोल्टता पर, तो आपके पास चैनल ड्रेन की तरफ से अधिक संकुचित हो रहा है, सोर्स की तरफ से खुला है, तो एक ऐसी वोल्टता है जिस पर ये पूरा क्या हो जाता है, पिंच ऑफ हो जाता है और इस पर धारा क्या हो जाती है, यानी ये केवल इतना ही एरिया खुला रहता है जिससे होकर आवेश वाहकों की समान समय में एक समान मात्रा ही निकल पाती है और वो अधिकतम धारा की स्थिति होती है। और इस समय धारा क्या होती है, संतृप्त हो जाती है और धारा नहीं बढ़ती है। लेकिन अगर आप फिर भी वोल्टता बढ़ाते हैं तो भंजन हो जाता है फैट में और वो काम करने के योग्य नहीं रहता है। अब ये हम इस बात से देख रहे हैं कि जो धारा का प्रवाह है वो इस अवक्षय परत द्वारा नियंत्रित हो रहा है और अवक्षय परत किस मात्रा में बनी है और अवक्षय परत किस मात्रा में बनी है उस आधार पर धारा का नियंत्रण है। और अवक्षय परत में हम जानते हैं कि आयन होते हैं, हम पहले ही पीएन संधि में पढ़ चुके हैं कि जब अवक्षय परत बनती है तो आयनों के कारण होती है और उन आयनों से क्या बनता है, विद्युत क्षेत्र बनता है। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं ये अवक्षय परत धारा को कंट्रोल कर रही है, तो इनडायरेक्ट वे में हम ये कह सकते हैं कि जो विद्युत क्षेत्र यहाँ अवक्षय परत में बन रहा है उसके कारण धारा प्रवाह का नियंत्रण हो रहा है। इसलिए हम कहते हैं कि ये इसका नाम क्या दिया गया है, Field Effect Transistor. तो कौन सा फील्ड इफेक्ट कर रहा है इस ट्रांस, कौन सा, कौन से क्षेत्र का प्रभाव आ रहा है, तो जो अवक्षय क्षेत्र में, अवक्षय परत में जो विद्युत क्षेत्र बन रहा है उसका प्रभाव धारा प्रवाह पर आ रहा है, इसलिए हम इसको कहते हैं Field Effect Transistor. धन्यवाद।